आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी अफ इंडिया में साइन नीओ नमश्कार दोस्तों समाचार एजेंसी अफ इंडिया की साइन नीओ में एक बार फिर आपका स्वागत है सिवनी में मंगलवार को हुई बारिश और बिजली की कड़कन तड़कन से बहुत जगह, काफी सारी जगहों पर नुकसान की खबने आ रही है सीवनी शहर में अनेक उमर दराज हो चुके दरक्त गिरने की कगार पर भी है समाचार एजन्सिय अफ इंडिया की साइन नियूज के लिए अकलेश दुबे की रिपोर्ट स्पी बंगले के ठीक सामने बाउगली चौक से अपरविन गंगल कालोनी जाने वाला मार्ग और इस मार्ग पर एक पुराना दरक्त गिर गिर गया सड़क पर आड़ा पड़ा हुआ आपको दिख रहा होगा वैसे देखा जाए तो बारिश पूर्व नगरपाली का परिशद का ये दायत हो है कि वो बारिश के पहले इस तरीके के उमर दराज हो चुके या खतरनाक तरीके से जोके हुए दरक्तों को चिन्नित कर उन्हें हटाने की कवायत करे नए व्रक्ष शेहर के अंदर लगाए उसके लिए अखलेच दुबे की रिपोर्ट नगरपाली का परिशद का शाषण है का शाषण है वदहायक सिवनी भारती जन्ता पार्टी के हैं सांसद चार तारिक को पता लगेगा चार जून को के सांसद कौन सिवनी से चुना जाता है इस सब के बाद भी नगरपाली का परिशद की बेढ़ंगी चाल को काबू करने में भारती जन्ता पार्टी की जिलायकाई दो नगरमंडल हैं वे सब असफल ही प्रतीत हो रहे हैं सीवनी में पेजल की त्रही त्रही मची होई है चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है नवीन जलावर्दन योजना ठेकेदार को पूरा भुक्तान किये जाने के बाद मेंटिनेंस का भुक्तान भी नगरपाली का के सुत्रों ने समचार एजन्स एप इंडेट बताया कि मेंटिनेंस के लिए जो राशी ताय थी वो राशी भी जारी कर दी गई सबसे आश्चर की बात तो यह है कि जब नगरपाली का परिशद विपक्ष में थी भारती जन्ता पार्टी का शाशन था नगरपाली का में तब कॉंग्रिस की जिला एकाई नगर एकाई और वरतमान जो पारिशद चुने गए उन में से अनेक पारशद जो निता कॉंग्रिस की निता है वे इस बात को चीक चीक कर कहते थे कि मॉडल रोड में ब्रश्ट चार हुआ है जला वर्दन योजना में ब्रश्ट चार हुआ है पर जैसे ही उनकी सरकार आईप्रदेश में कौंगुरिस की सरकार काबिज हूई 15 मेने की सरकार में कौंगुरिस के जिला द्यक्ष राज कुमार खुराणा के द्वारा जला वर्दन योजना की जाच करानी की जहमत नहीं उठाई गई और मॉडल रूड की जाच भी उनके द्वारा नहीं कराई गई इसके अलावा अलगबग बाइस महनों से सिवनी में नगरपाली का परिशद पर कॉंग्रेस का कबजा है कॉंग्रेस अभी तक जलावर्धन योजना और मॉडल रूड के बारे में मोन ही धारित किये हुए है कर्मी के मौसम में सिवनी में पानी की तरही मची हुई है लगातार कई कई दिन नल नहीं आते हैं वरतमान में भी आठ मई बुदवार को अनेक अलाकों में नल नहीं आए साथ मई को भी नहीं आए छे मई को भी अनेक अलाकों में नल नहीं आए टैंकर से आपूरती की जा रही नहीं की जा रही है ये वाडवासियों को पता नहीं है तो इस से ज़्यादा अश्र इस बात पर होता है कि भारती जनता पार्टी के पार्शद भी सिर्फ विग्यपती जारी करने तक सीमित है नगर पाली का परिशद के द्वारा ठेकेदार को बुक्तान कैसे कर दिया है देखी कितने यहां पर खतरनाक तरीके से नीचे से वहां निकाल कर जा रहा है चोटे बच्चे भी यहां आपको दिखाई दे रहे होंगे और आवा गमन के लिए एक वैकल्पिक मार्ग जो बहुत जोकिम भरा है वो उससे जा रहे हैं और यहां आप देख सकते हैं जड़ पूरी तरह होकली हो चुकी है इस तरीके के वरक्ष चिन्नित करने चाहिए नगरपाली का परशद को लोगों का सामाने आरोप है कि नगरपाली का परशद का मुख्य दायत्व इस तरह का प्रतीत होता है लगातार एक डियर दो दशकों से के खरीद निर्मान निर्मान खरीद और सिर्फ निर्मान नागरपाली का परशद पूरी तरह मौन साधे ही प्रतीत होती है समाचार एजिंसेफ इंडिया की साइन यूज के लिए अकलेश दुबे की रिपोर्ट भारती जन्ता पार्टी और कॉंग्रिस के पारशद जिन्हें जन्ता ने बहुत भरोसे के साथ चुना है वे पारशद पूरी तरह मौन ही यहां पर नजर आते हैं किसी भी पारशद से अगर आप बात करें चाहे हो कॉंग्रिस के पारशद हो या भारती जन्ता पार्टी के पारशद यही कहते सुने जाते हैं कि मुख्य नगरपाली का अधिकारी उनकी बात नहीं सुन रहे हैं ऐसी इस्तिती में कॉंग्रिस के जिलाद्यक्ष, कॉंग्रिस के नगरद्यक्ष, भारती जनता पार्टी के जिलाद्यक्ष, भारती जनता पार्टी के दोनों मंडलों के नगरद्यक्ष, आखिर मोन क्यों हैं, ये समझ से परे हैं, ये मोन हैं तो हैं, विदायक दिनेश राय भी इस मामले में पूरी तरह मोन ही प्रतीत हो रहे हैं जब यहां पर रास्ता जाम हो गया लोग खतरनाक तरीके से यहां से निकल रहे थे तब नगरपाली का परिशत को इसकी सूचना दे गई और जीसी भी कमपनी की मशीन यह देखिए महिला कितने जोकिम भरे तरीके से पे पाउंडरिवाल आपको दिखाई दे रहे होगी छोटी बच्ची भी आपको दिख रही होगी पेडों के बीच में से सरकस के बाजीगर के मानिंद निकल के आती हुई दिख रहे हैं आखिर इसे क्या समझा जाए आखिर ये सब क्यों हैं ये समझ से परे है समाचार एजिंस नागरिकों की सुविधाओं के लिए नागरिकों के हितों के समवर्धन के लिए पारशदों को चुना गया है बासट करोड पच्पन लाख रुपे की जलावर्धन योजना से अगर पानी लोगों को नहीं मिल पा रहा है तो ठेकिदार को बुक्तान किस बात का किया जा रह सबसे बड़ा प्रश्ण यही है और इस मामले में विधायक सीवनी का मामला है जला मुख्याला ए सीवनी विधान सभा का हिस्सा है मुख्याला है इस लिहाज से विधायक दिनेश राय भारती जन्ता पार्टी के उन्हें प्रमुक सच्चिव नगरी कर प्रशाशन विभाग नगरी कल्यान विवाक से बात करना चाहिए मंत्री नगरी कल्यान विवाक से बात करना चाहिए और वस्तुस्तिती उनके समक्ष रखना चाहिए कि नगर पाली का परिशद कॉंग्रिस शाशत है और कितनी बेढ़ंगी चाल यहां पर चल रही है सिवनी में लगबग बारा साल पहले संस्थापित किये गए यातायात सिगनल ट्राफिक सिगनल अभी तक चालू नहीं हो पाए और तीस लाख रुपे का जो तीस लाख रुपे की राशी से लगाए गए थे और इनको लगाने का औचित समझ से परे हैं जिनके दौरा भी इसका बुक्तान किया गया हो उस समय लगाने के उन मुक्य नगरपाली का अधिकारी या ड्राइंग डिस्वर्सिंग आफिसर्स के वेतन भत्ते और अगर वे सेवा निवरत हो चुके हैं तो उनके पेंशन से इसकी वसूली की जाकर एक नजीर पेश की जानी चाहिए ताकि इस मामले इस तरह की की मुगलाई की पुनरा रत्ती दोबारा ना हो पाए समाचार एजिंसी एफ इंडिया की साइन यूस के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट जिलादी कारी सिंगल से अपिक्षा है अपील है दरखास्त है रिक्वेस्ट है कि वे एक बार पूर नगरपाली का परिशद को और उसके साथ ही राजस्व अमले को इसके लिए परवाही की जाए तो स्वभाग्य था कि यहां जब ये व्रक्ष गिरा जब दमीदोज हुआ तब यहां किसी तरह का यातायात ज़्यादा नहीं था कोई किसी इससे कहीं दुरघटना कारित नहीं हो पाई अन्य था बड़ी दुरघटना भी घट सकती थी समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन यूज के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट इस मामले में जला प्रशाशन को ततकाल संग्यान लेना चाहिए समाचारे जिंसिय अफ इंडिया की साही नियूस के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट अगर आपको इस सारी खबर में पसंद आ रही हूं तो आपने लाइक सब्सक्राइब और शियर जरूर कीजिएगा फिलाल आपते इजाज़त लेना चाहेंगे हम फिराजर होंगे जये हिन आपको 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 आपक झाल झाल